लगता है भाजपा भी अब अपने वोटरों को डसने लगी है और कांग्रेस के उस चंगुल में फंसने लगी है जहां से वो देश को निकाल कर ला रही है। विचारधारा में तो विचार राष्ट्रवाद का है, लेकिन धारा जो है वो मध्यम वर्ग पे अत्याचार का बनता चला जा रहा है। मिडिल क्लास जाए तेल लेने, ऐश तू कर। जय हिंद, वंदे मातरम। xpose times में आप सभी दर्शकों का बहुत स्वागत है। मैं हूं monesh srivastava और जो दर्शक नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर जरूर करें और अगर आप हमें सहायता करना चाहते हैं तो जरूर करें, इस सहायता की हमें आपकी आवश्यकता है। पिछले 10 सालों में नरेंद्र मोदी सरकार ने देश के लिए जो किया है वो अविस्मरणीय है। देश को जिस तरह से विकास दिया है वो पिछले 70 सालों में नहीं देखा गया है। लेकिन वहीं दूसरी ओर बेरोजगारी, महंगाई को लेकर आपने जनमानस को बरगलाया ही है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं दिखती है। अभी तक आपके जो समर्थक हैं वो कान को घुमाकर पकड़ते थे और आपके हर कार्य को जायज ठहरा दिया करते थे, लेकिन ये कब तक चलता रहेगा? भाजपा का समर्थक और उसका वोटर मिडिल क्लास ही है, लेकिन उन्हें मिलता क्या है? और सही कहे तो वो मिलता है उसे बाबा जी का ठुल्लू। और ये बात हम इसलिए कह रहे हैं कि 2024 यानी तीसरी मोदी सरकार में जो budget आया है उसमें ऐसा ही प्रतीत होता है। चुनाव प्रचार के दौरान नरेंद्र मोदी ने मिडिल क्लास को लेकर बड़े ही भावनात्मक अंदाज में उनके उत्थान की बात कही थी, लेकिन जब budget आया है तो साफ साफ यही लगा है कि मिडिल क्लास को वो ऐसे ही उम्मीद का झुंझुना थमाते रहेंगे। मोदी जी को तीसरी बार सत्ता की कुर्सी देने में सबसे बड़ा हाथ मध्यम वर्ग का ही है। नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत विकासशील देश से विकसित देश बनने की ओर कदम बढ़ा रहा है, लेकिन जब आप सत्ता में नहीं थे तब आप महंगाई, बेरोजगारी, राष्ट्रवाद, भ्रष्टाचार, हिंदुत्व पर वोट मांगते थे। इस विचारधारा को देश की जनता ने अपनाया था, सराहा था और आपको 3 बार सत्ता पर स्थापित भी किया है। लेकिन इन 10 सालों में आपने अपने कोर वोटर यानी मिडिल क्लास के लिए क्या किया? अगर हम हिंदुत्व और राष्ट्रवाद की बात करें तो आपने इन 10 सालों में ऐसा कोई भी कानून नहीं बनाया है जिससे हिंदू अपने आप को पूर्ण रूप से सुरक्षित महसूस कर सके, जबकि हिंदू अपने आप में असुरक्षित ही होता जा रहा है। आपने जितनी भी योजनाएं चलाई उसका सबसे ज्यादा लाभ वही लेता है जो आपको सबसे ज्यादा गाली देता है और जो आपको वोट नहीं देता है।
बात करें कुछ ऐसे कानूनों की जिन्हें हटाए जाने की इस देश के बहुसंख्यक समाज को उम्मीद है, तो वो है Waqf Act, Places of Worship Act. Kashmiri हिंदुओं की बात की जाए तो धारा 370 आपने हटाई, लेकिन उन कश्मीरी हिंदुओं को वापस बसा पाने में आप असमर्थ हैं। भारतीय जनता पार्टी को व्यापारियों और बनियों की पार्टी कहा जाता है और बदनाम भी आप इसीलिए है कि आप हर जगह धंधा करने लगते हैं। ऐसा हम नहीं कह रहे, ये परिलक्षित होता है आपके द्वारा जारी budget से। पिछले 10 सालों से भारत की वो जनता जो आपको चाहती है कि आप हमेशा सत्ता में बने रहें, वो आपको इसलिए वोट करती है कि आप भ्रष्टाचार, महंगाई और बेरोजगारी पर लगाम लगा रहे हैं, लेकिन ऐसा होता नहीं दिख रहा है। वहीं जब budget आता है तो आम जनता को ये उम्मीद होती है कि उसको tax में कुछ छूट मिलेगी, उसको तमाम ऐसी चीज़ों पे छूट मिलेगी जो उसकी रोज़मर्रा की ज़रूरतों में शामिल है। लेकिन आपने उन चीज़ों के दाम घटाए हैं या उन चीज़ों पे tax हटाया है जिससे आम जनमानस को न लेना है न देना है, और ये पिछले 10 सालों से होता दिख रहा है। जिन वस्तुओं के दाम लगातार बढ़ रहे हैं उससे सीधा प्रभावित होता है मध्यम वर्ग, जैसे पेट्रोल, गैस सिलेंडर, बिजली के दाम, सब्जियों के दाम, राशन के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं। और वहीं पे पिछले दिनों मोबाइल रिचार्ज का भी दाम बढ़ा दिया गया, टोल tax का भी दाम बढ़ा दिया गया, और इसका सीधा उपभोक्ता कोई है तो वो है मिडिल क्लास। आपके यानी नरेंद्र मोदी के कहने पे 1.25 करोड़ लोगों ने गैस सिलेंडर की सब्सिडी तक छोड़ दी थी, और गैस सिलेंडर की सब्सिडी छोड़ने के बाद भी गैस के दाम कम नहीं हुए। वहीं नेताजी लोग जो मलाई काटते हैं वो 5 साल विधायक बनेंगे, 5 साल सांसद बनेंगे, उसके बाद उन्हें पेंशन भी मिलेगी, उनका सारा भत्ता उन्हें मिलता रहेगा, हर सुख सुविधा उनको मिलती रहेगी, और वो चारों हाथ से मलाई भी काटेंगे, धन उगाही भी करेंगे। लेकिन नौकरी पेशा के सामने सिर्फ और सिर्फ एक ही रास्ता है, एक ही साधन है, वो उसकी नौकरी या उसका छोटा मोटा रोजगार। एक बात और है, जब 24 करोड़ लोग गरीबी रेखा से निकल कर आ गए भारतीय जनता पार्टी सरकार के रिजीम में, तो फिर उन लोगों के वेलफेयर के लिए फंड क्यों अलॉट होता रहता है? उस फंड में कटौती क्यों नहीं की जाती है? 80 करोड़ लोगों को अभी भी फ्री में राशन क्यों दिया जा रहा है? और एक सबसे बड़ी बात जो राजनीति में लगातार वो प्रमोट होती जा रही है, वो बढ़ती ही जा रही है, और वो है कि हम फ्री में ये देंगे, हम फ्री में वो देंगे, और इस पर कोई न तो आप कानून बनाने को तैयार हैं, न इस पर आप कोई एक्शन लेने को तैयार हैं। उसके उलट आप स्वयं इसी तरह की राजनीति करते चले जा रहे हैं, यानी देश की जनता को भीखमंगा बनाने की आपकी पूरी तैयारी है।
यानी आपने मान लिया है कि देश की जनता को हम भीख देते रहेंगे, वो हमें अपना वोट देती रहेगी, और वहीं जो आपको वोट देते हैं उनको हम सिर्फ ठेंगा दिखाते रहेंगे। ये वाकई में गंभीर विषय है कि देश की वो जनता जो मेहनत करती है, पैसे कमाती है, अपनी रोजी रोटी चलाती है, उसे सुविधाएं नहीं मिलती हैं, वरन वहीं जो लोग सत्ता पे बैठे हैं, जो एक बार सांसद हो जाएंगे, एक बार विधायक हो जाएंगे या कुछ भी नेतागिरी करने के बाद हो जाएंगे, उन्हें सरकार के द्वारा हर वो सुविधा मिलेगी जिसके वो भोगी बन जाते हैं। और इस विषय पे हमारी सरकार को गंभीरता से विचार करना चाहिए और इस पे कुछ ना कुछ ऐसा एक्शन होना चाहिए जिससे आपकी जनता को भी लगे कि हाँ, जो लोग मलाई काट रहे हैं उनकी मलाई काटी गई है, और जो जनता tax के पैसे से आपको पाल रही है उनके ऊपर बोझ कुछ कम हो रहा है। अब हम बात करेंगे दो ऐसे विषय की जो शिक्षा है और जो है चिकित्सा। ये मिडिल क्लास की सबसे बड़ी समस्या है जो मुंह बाए खड़ी रहती है। मिडिल क्लास का 90% व्यक्ति, 80% व्यक्ति अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूलों में पढ़ाता है। सरकारी स्कूलों की हालत ऐसी है कि वहाँ पढ़ा पाना उनके लिए मुश्किल है। अगर हम बात करें कुछ साल पहले की, 15-20 साल पहले की, तो भारत में सरकारी स्कूलों की हालत ऐसी थी कि वहाँ पे मिडिल क्लास के बच्चे पढ़ने जाते थे, पढ़ते थे और उन स्कूलों में एडमिशन के लिए लाइन लगती थी। मैं अगर बात करूं, मैं बनारस से आता हूं, बनारस में दो ऐसे स्कूलों के नाम मैं आपको लूंगा जहां पे एडमिशन पाना एक बड़ी उपलब्धि होती थी। एक उदय प्रताप इंटर कॉलेज, दूसरा क्वींस कॉलेज। ये दोनों स्कूल पढ़ाई के मामले में बड़े ही बेहतर माने जाते थे। यहाँ पे एडमिशन मिल पाना भी मुश्किल होता था, लेकिन आज इन स्कूलों की, इन सरकारी स्कूलों की हालत बद से बदतर हो चुकी है। और यही कारण है कि ये जो प्राइवेट स्कूल हैं ये फल फूल रहे हैं, ये मिडिल क्लास जनता की जेब काट रहे हैं और सिर्फ एक तरह से नहीं काट रहे हैं, ये कैसे कैसे धन उगाही कर रहे हैं इसे भी आप सुन लीजिए। फीस हर साल बढ़ती है और फीस पे इन सरकार का कोई नियंत्रण नहीं है। कोई 2000 फीस ले रहा है महीने की, कोई 4000 ले रहा है, कोई 5000 ले रहा है, कोई 6-6 8-8 हज़ार रुपये महीने फीस ले रहा है। उसके साथ किताबें भी निर्धारित दुकानों से खरीदेंगे अभिभावक, कॉपियां भी निर्धारित दुकानों से खरीदेंगे अभिभावक, उसके साथ ड्रेस भी निर्धारित दुकानों से ही खरीदेंगे अभिभावक। ये खुली धमकी रहती है। कोरोना काल के दौरान भी ये मुद्दा उठा था कि जब स्कूल नहीं चल रहे हैं तो फीस में कुछ छूट मिलनी चाहिए, लेकिन ऐसा कोई सरकार निर्देश जारी नहीं कर पाई, न सरकार इन पर नियंत्रण कर पाई। अब एक अगला जो विषय है वो है चिकित्सा का। चिकित्सा में भी आम आदमी, मिडिल क्लास, मध्यम वर्ग, उच्च मध्यम वर्ग, निम्न मध्यम वर्ग प्राइवेट हॉस्पिटल्स में ही जाता है। सरकारी अस्पतालों में न तो उसे वो सुविधा मिलेगी, न ही उसे वो इलाज मिलेगा। चिकित्सा सुविधा की बात की जाए तो आयुष्मान योजना जो लागू की गई है उसका सबसे ज़्यादा लाभ उन्हें मिल रहा है जो देश की तादाद बढ़ाने में लगे हुए हैं। और निजी अस्पतालों में कोई इलाज कराता है तो उसे खुद को बेच देने की स्थिति पैदा हो जाती है, और वहीं सरकारी अस्पतालों में इलाज कराने वाला खुद को बचा पाएगा कि नहीं बचा पाएगा, इसकी ऐसी स्थिति खड़ी हो जाती है। हालांकि इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि पिछले 10 सालों में सरकारी अस्पतालों की और सरकारी स्कूलों की सुविधा कुछ हद तक बेहतर हुई है, लेकिन शिक्षा को लेके जिस तरह का बदलाव किया जाना चाहिए वो बिल्कुल भी नहीं हुआ है। प्राइवेट स्कूलों पे नियंत्रण और प्राइवेट अस्पतालों पे नियंत्रण बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि यहाँ पे जिस तरह की लूट चल रही है वो बर्दाश्त कर पाना मुश्किल हो जाता है। इन सारी बातों का निष्कर्ष सार यही है कि कमर तोड़ रही महंगाई पे नियंत्रण होना चाहिए और tax का जो भारी बोझ आम जनमानस पे, मिडिल क्लास पे हो रहा है वो कम होना चाहिए। और सबसे बड़ा जो मुझे लगता है एक आम नागरिक होने के नाते, किन चीज़ों के दाम सरकार के द्वारा थोड़े नियंत्रण किए, कम किए जाने चाहिए, उसमें पेट्रोल है, उसमें डीजल है, क्योंकि डीजल एक ऐसा तत्व है जिसकी वजह से महंगाई बहुत तेज़ इफेक्ट करती है। पेट्रोल वर्तमान समय में हर व्यक्ति की ज़रूरत है। गैस सिलेंडर हर घर की ज़रूरत है, क्योंकि आपने गैस सिलेंडर को हर घर तक पहुंचाया भी है। बिजली हर घर की ज़रूरत है, हर परिवार की आवश्यकता है, उस पर भी थोड़ा कंट्रोल होना चाहिए। और देश की जनता को इन सभी चीज़ों की उम्मीद जो है वो वर्तमान की भारतीय जनता पार्टी से ही है और हमें ऐसा लगता है कि इस पे विचार होना चाहिए। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।